नमस्कार, आप देख रहे हैं the News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, दिल्ली सरकार कई मुद्दों पर घिर गई है। हाई कोर्ट से झटका, Supreme Court की सख्त टिप्पणी। Supreme Court में CJI chief justice of India, बता दें आपको डीवाई चंद्रचूड़ ने केजरीवाल सरकार को लताड़ लगाई है। कई मुद्दों पर घिर गई आप सरकार। सबसे पहला मसला सुनिए दर्शकों, सबसे पहला मामला है दिल्ली हाई कोर्ट से केजरीवाल को नोटिस भेज दिया गया है दिल्ली के सरकारी स्कूलों में आखिर प्रिंसिपलों की, जो कि उस लायक भी नहीं थे, जो कि यहां आपको बता दें डिजर्विंग भी नहीं थे, कैसे नियुक्ति हो गई। इसके साथ मैं आपको बता दूं, दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश के बाद नोटिस भेजा गया है दिल्ली सरकार को कि आखिर दिल्ली के सरकारी स्कूलों में 35 प्रिंसिपल्स ऐसे हैं जो कि सबूत के साथ मिले हैं कि फर्जी तरीके से नियुक्ति हुई थी और इसको लेकर नावेंदु चैरिटेबल ट्रस्ट ने पीआईएल डाली थी। दर्शकों, बड़ा झटका केजरीवाल सरकार को हर तरीके से। और बता रहे आपको, इनकी सालाना आय 8 लाख से ऊपर है, लेकिन ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के तहत इन्होंने फर्जी तरीके से सर्टिफिकेट्स बनवाए हैं और कहा जा रहा है कि दिल्ली सरकार की मिली भगत जाहिर सी बात है इसमें है। इसी को लेकर 35 प्रिंसिपल नए जो बने हैं, नियुक्ति जो हुई है उसको लेकर पीआईएल डाली गई है और दिल्ली हाईकोर्ट ने इस मामले में अपना फैसला सुनाया है और कहा है कि आदेश दे दिया, दिल्ली सरकार को नोटिस भेज दिया है, दिल्ली सरकार जब जल्द इस पर जवाबदेही अपनी तय करेगी। इसके साथ मैं आपको बता दूं, इनकी नियुक्ति गैर कानूनी ढंग से हुई है। ये दिल्ली सरकार को एक आदेश मिला हुआ है कि आप जल्द ही इस पर जवाब दीजिए, नोटिस हाई कोर्ट के द्वारा भेज दी गई है। तो पहला झटका आपने सुना, दिल्ली हाई कोर्ट से नए प्रिंसिपल्स की नियुक्ति को लेकर केजरीवाल सरकार को तगड़ा झटका। दूसरी बड़ी खबर पे आ जाइए, दिल्ली जल बोर्ड घोटाले में BJP के नेता हैं हरीश खुराना, कह रहे हैं दिल्ली BJP की मेहनत रंग लाई है, अब कैग को सौंप दिया गया है। आपको ये पता होगा CAG, comptroller and auditor general of India को इसकी जांच सौंप दी गई है। दर्शकों, दिल्ली के हर एक विभाग में घोटाले हुए हैं, भले केजरीवाल जी के साइन ना हो, एक भी मंत्रालय हाथ में ना रखा हो। आपको बता दें, दिल्ली जल बोर्ड में घोटाला हुआ, दिल्ली के मोहल्ला क्लिनिक में घोटाला हुआ, सरकारी स्कूलों की हालत तो मैंने आपको बता दी कि प्रिंसिपल्स की नियुक्ति फर्जीवाड़े तरीके से हुई है। अब इस मामले में 8 जुलाई को हाई कोर्ट में सुनवाई होगी और बता दें आपको, नावेंदु चैरिटेबल ट्रस्ट के द्वारा यह शिकायत की गई थी। याचिकाकर्ता को बोल दिया गया है कि आपके आदेश का, आपने जो पीआईएल डाली है उसका पालन होगा और हम जल्द ही केजरीवाल सरकार से जवाबदेही तय कर रहे हैं कि आखिर ये नियुक्ति जो हुई है, जो डिजर्विंग प्रिंसिपल्स बनने के लायक थे उनको नहीं बनाया गया और आपको बता दें फर्जी सर्टिफिकेट्स दाखिल करके इन प्रिंसिपल्स की नियुक्ति हो गई है, तो उनका हक छीना दर्शकों जो इसके लायक थे। पहला घोटाला आपने सुन लिया, दूसरा घोटाला सुनिए। दिल्ली जल बोर्ड का घोटाला आपको पता है हजार करोड़ से भी ज्यादा ऊपर का यह आंकड़ा पहुंच गया है और दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी लगातार दो साल से कह रही है कि दिल्ली जल बोर्ड में घोटाला है, घोटाला है, घोटाला है।
अब अब इस पर भी आपको बता दें एक बड़ा झटका लग चुका है और इस फैसले के तहत भी यहां पर देखिए BJP नेता ने लिखा है, चार साल से कोर्ट की लड़ाई के बाद आखिरकार मेहनत रंग लाई है माननीय हाई कोर्ट से। ये दूसरा झटका भी हाई कोर्ट से ही लगा है। हाई कोर्ट ने दिल्ली जल बोर्ड घोटाले के अंतर्गत कैग को सौंप दिया गया है, comptroller general audit of India, और इसके तहत अब दिल्ली जल बोर्ड में कितने हजार करोड़ का घोटाला है, घपला है, वो जांच होगी। दूसरी बड़ी खबर ये थी, यहां पर कहा जा रहा है हरीश खुराना BJP के नेता हैं, मदन लाल खुराना के बेटे हैं, और आपको बता दें कि यहां पर उन्होंने कहा कि केजरीवाल जी जल्द दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। मैंने कहा था दिल्ली जल बोर्ड के हर एक घोटाले भ्रष्टाचार को उजागर करूंगा, बहुत जल्द वो घड़ी आने वाली है। ये कहा है BJP नेता हरीश खुराना ने। तीसरी बड़ी खबर सुनिए, हर जगह केजरीवाल को झटके देने वाली खबर है। अब Supreme Court ने लताड़ लगाई है। जी हां, सही सुन रहे हैं आप, CJI chief justice of India DY Chandrachud ji ने कहा है क्योंकि दिल्ली का कार्यालय, दिल्ली सरकार का कार्यालय हाई कोर्ट के जमीन पर बना हुआ था और इस मामले में Supreme Court से कड़ी फटकार लगी है। Supreme Court ने कहा, माननीय सीजेआई जो हैं उन्होंने कहा कि दिल्ली सरकार ऐसा कैसे कर सकती है, राजनीतिक दल का ऑफिस हाई कोर्ट की जमीन पर कैसे चल रहा है। ये बड़े अहम सवाल Supreme Court में पूछे गए हैं और चीफ जस्टिस एक्टिव हो गए इस मामले में। देखिए आपको मैं टिप्पणी बताऊंगी, एग्जैक्ट टिप्पणी की क्या की उन्होंने और क्या कहा। सबसे पहले तो अतिक्रमण हटाओ अभियान शुरू हो जाएगा। दिल्ली हाई कोर्ट की जमीन है जहां केजरीवाल सरकार का कार्यालय बना हुआ है, उस पे अब Supreme Court ने लताड़ लगाई है और ये खबर बीते दिन की है। आपको बता दें Supreme Court ने कहा है कि हाई कोर्ट को जल्द सौंपिए ये मामला, अपनी जमीन सौंपिए, फिर हाई कोर्ट देख लेगी कि उसको अपनी जमीन पर क्या बनवाना है। ये हाई कोर्ट के अधिकार के हिसाब से है, हाई कोर्ट प्रशासन पर इस पर छोड़ा जाए। लेकिन सबसे पहले ये बताइए राजनीतिक दल का ऑफिस इस जमीन पर कैसे बना हुआ है। तो ये देखिए केजरीवाल के अतिक्रमण हटाओ अभियान का भी खुलासा हो गया, मतलब अतिक्रमण अब तो खैर हटाया जाएगा, अतिक्रमण किया हुआ था। आपको बता दें Supreme Court ने कहा दिल्ली हाई कोर्ट को ये जमीन, ये बंगला लौटाया जाए क्योंकि यह हाई कोर्ट के पूल में है। मंगलवार को खूब नाराजगी दिखाई है माननीय Supreme Court के जो यहाँ जस्टिस हैं, चीफ जस्टिस हैं, जो मुख्य जस्टिस हैं सीजेआई चंद्रचूड़ जी ने खूब नाराजगी दिखाई है और कह दिया कि कैसे दफ्तर चल रहा है, इसकी जांच होनी चाहिए और ये हाई कोर्ट के पूल में है, जल्द ही इसको लौटाइए। तो देखिए धीरे धीरे करके परत दर परत केजरीवाल के भ्रष्टाचार के पोल खुल रहे हैं। बता दें आपको पांच समन जारी हो चुका है, नहीं जा रहे हैं केजरीवाल जी। और अब देखने वाली बात होगी कि अब ईडी और केजरीवाल के बीच जो जंग छिड़ी है उस पर जीत किसकी होती है। Supreme Court ने सख्त टिप्पणी कर दी। यहां पर बता दें आपको सीजेआई ने कहा दिल्ली सरकार के मुख्य सचिव, पीडब्ल्यूडी सचिव और वित्त सचिव अगली तारीख से पहले हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल के साथ एक बैठक बुलाएंगे और ताकि सभी विवादित और लंबित मुद्दों का समाधान सुनिश्चित किया जा सके। कोर्ट ने कड़े शब्दों में कहा है कि इन सभी अतिक्रमण हटाए जाएंगे और इस मामले को आगे के निर्देशों के लिए अगले सोमवार को सुनवाई होगी। अगले सोमवार को दर्शकों सुनवाई होगी नेक्स्ट मंडे, कमिंग मंडे इस पर सुनवाई होगी। ये पूरा मामला था कि कैसे सरकारी दफ्तर वहां बनाया गया। aam aadmi party ने दिल्ली में जितनी अराजकता फैलाई है, चाहे वो जमीन मामले में हो, चाहे दिल्ली के सरकारी स्कूलों में धांधली का आरोप जो लग चुका है, चाहे जल बोर्ड घोटाला हो, आपको बता दें हर जगह घोटाला है। इसके साथ आपको पता ही होगा कैसे शराब घोटाला हुआ, एक विभाग ना छोड़ा है जहां पर केजरीवाल जी ने दिल्ली की जनता को ठगा ना हो। अब देखिए आ जाते हैं BJP प्रवक्ता, यहां पर राष्ट्रीय प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने देखिए बहुत कड़ी शब्दों में केजरीवाल की निंदा की है। शहजाद पूनावाला ने aam aadmi party को कहा है, जैसे देखिए आप एएपी, उन्होंने कहा है आप मतलब अतिक्रमण और पापी पार्टी। उन्होंने कहा है कि माइंडसेट ये देखिए केजरीवाल का, encroached on the land allotted to the Delhi High Court and made political office. CJI has taken cognizance of it. AAP works against judiciary, law and order. Arvind Kejriwal doesn't respect even the Supreme Court. ये कहा है BJP के प्रवक्ता है, राष्ट्रीय प्रवक्ता शहजाद पूनावाला जी। उन्होंने कहा है कि aam aadmi party supreme court को भी नहीं मानती है, जुडिशियरी को भी नहीं मानती है, कानून को भी नहीं मानती है, अदालत को भी नहीं मानती है, और कैसे अपने दफ्तर बनवा लेती है जो कि दिल्ली हाई कोर्ट की जमीन थी। और इसीलिए इन्होंने कहा कि aam aadmi party मतलब ये पार्टी aam aadmi party है ही नहीं, ये पार्टी अतिक्रमण और पापी पार्टी है। तो देखिए चौतरफे घिरे केजरीवाल, अब क्या होगा जाने सरकार। केजरीवाल जानेंगे, धांधली में घिर चुके हैं। 35 प्रिंसिपल्स ऐसे हैं दिल्ली सरकारी स्कूलों के जिनकी नियुक्ति गलत हुई है। तो मैंने आपको तीन बड़ी खबरें बताई है, अब आप अपनी राय रखिए। देखने वाली बात होगी जांच में क्या खुलासे होते हैं। सबसे पहले तो हमारी नजर टिकी रहेगी कि अतिक्रमण ये हटाते हैं या नहीं, और दूसरी हमारी नजर इस बात पर टिकी रहेगी कि केजरीवाल के खिलाफ जो पीआईएल डाली गई है ये प्रिंसिपल्स की नियुक्ति कैसे हो, दिल्ली सरकार इसकी जवाबदेही तय करेगी। आप अपनी राय रखिए, बहुत शुक्रिया आपका।